हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों हम यहाँ पे प्ले स्टोर पर आ चुके हैं और आने के बाद अगर हम यहाँ पे व्हाट्सएप को अगर इंस्टॉल करते हैं तो ये इंस्टॉल नहीं हो पाता है। यहाँ पे लिखता है दोस्तों पेंडिंग, और यहाँ पे करीब आधे घंटे एक घंटे हो जाते हैं और हमारा व्हाट्सअप जो है इंस्टॉल नहीं हो पाता है। आप व्हाट्सअप इंस्टॉल करो या इंस्टाग्राम या कोई भी एप्लीकेशन दोस्तों यहाँ पे इंस्टॉल नहीं हो पाता है। तो आप चुटकियों के अंदर मात्र एक मिनट के अंदर दोस्तों इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, आपको दोस्तों यहाँ से इसको कैंसिल कर देना है, ठीक है दोस्तों। आपको यहाँ से कैंसिल करने के बाद आपको यहाँ से बैक हो जाना है। दोस्तों ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा, तभी जाकर के आप जो है इस अपना प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे जो है से अपने प्रोफाइल वाले आईडी पर क्लिक कर देना है, यानी कि प्ले स्टोर के यहाँ पे प्रोफाइल वाले पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही दोस्तों आपको यहाँ पे आना है नीचे सेटिंग, आपको यहाँ पे एक सेटिंग का ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे नेटवर्क प्रेफरेंस का एक ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। दोस्तों क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ऐड डाउनलोड प्रेफरेंस का एक ऑप्शन दिख रहा है, ठीक है, यानी यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही दोस्तों अगर आपका पहले से ही ओवर वाईफाई ओनली रहेगा, जैसे कि आपको पहले से ऐसा रहेगा, ठीक है, तो आपको यहाँ से ओवर एनी नेटवर्क पे क्लिक करके आपको यहाँ पे ओके कर देना है, ठीक है। बाकी आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको यहाँ से बैक हो जाना है। दोस्तों बैक होने के बाद सबसे मेन सेटिंग है दोस्तों, आपको क्या कर लेना है, वही मेन सेटिंग से आप जो है दोस्तों अपना जो है इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं, ठीक है। आपको यहाँ पे अपने फोन के सेटिंग में आ जाना है, ठीक है। तो हम अपने फोन के सेटिंग में आ जाते हैं, हम यहाँ से अपने फोन के सेटिंग में आ गए, ठीक है। दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखिएगा, सेटिंग में आने के बाद आपको यहाँ पे एक ऐप्स का ऑप्शन दिख जाएगा, ठीक है। आपको ऐप्स का ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही दोस्तों आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है गूगल, ठीक है। आपको यहाँ पे सॉरी प्ले स्टोर सर्च करना है दोस्तों, ठीक है, प्ले स्टोर, ठीक है। दोस्तों आपको इस तरह से प्ले स्टोर सर्च कर लेना है, इसके ऊपर आपको यहाँ से क्लिक कर लेना है। दोस्तों वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। उसके बाद आपको यहाँ से क्या करना है दोस्तों, आपको फोर्स स्टॉप वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। हम यहाँ से इसको फोर्स स्टॉप कर देते हैं। उसके बाद आपको यहाँ से नीचे आना है। नीचे आने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों एक आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है स्ट्रोंग एंड कैच का। इसके ऊपर यहाँ से इसके ऊपर क्लिक करके आपको यहाँ से दोस्तों क्लियर कैचे कर देना है। आप में बहुत सारा ऑप्शन दिख रहा होगा दोस्तों, मगर आपको ध्यान से प्ले स्टोर का फोर्स स्टॉप करके क्लियर कैसे कर देना है। क्लियर कैसे करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से क्लियर स्ट्रोंग वाले ऑप्शन पर भी क्लिक करके आपको यहाँ से इसको क्लियर कर देना है। दोस्तों अब आपका काम हो चुका है, ठीक है। अब आपको यहाँ से बैक हो जाना है। बैक होने के बाद दोस्तों आपको जो है सीधा प्ले स्टोर पे आना है। मैं यहाँ से प्ले स्टोर पे आता हूँ। प्ले स्टोर पर आने के बाद आपको यहाँ पे कुछ ऑप्शन मांगेंगे, ठीक है। आपको यहाँ पे लाइव दिखा देता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं एकदम आपका जो प्ले स्टोर है एकदम नया बन चुका है। अब आपको यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन जैसे कि सर्च करेंगे तो हम यहाँ पे व्हाट्सअप ही सर्च कर देते हैं, ठीक है। दोस्तों व्हाट्सअप सर्च करने के बाद मेरा व्हाट्सअप मैसेंजर इंस्टॉल था, हम यहाँ से व्हाट्सअप बिजनेस को इंस्टॉल करना चाह रहे थे तो हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों अगर हम यहाँ से इंस्टॉल वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो अब आप यहाँ पे देखिएगा चुटकियों के अंदर जो है इसे मेरा इंस्टॉलिंग जो है स्टार्ट हो चुका है। मैं इसे इंस्टॉल नहीं करना चाहता है, इसके लिए मैं इसको बंद कर देता हूँ। आप जाइए।